उत्तर प्रदेश विधान सभा का मौनसून सत्र 7 अगस्त से शुरू हो गया। मौनसून सत्र शुरू होते ही विपक्ष ने जमकर हंगामा किया। इस दोरान समाजवादी पाल्टी ने जोर शोर से मनिपूर पर चर्चा की मांग उठाई। जिस पर इनकार करते हुए विधान सभा अध्यक्ष सतीश महाना ने कहा कि इस सदन में सिर्व यूपी के मुद्दो पर चर्चा हो सकती है। इजासत नहीं मिलने पर समाजवादी पाल्टी के विधायक बेल में आ गए। इस दोरान तंज कसते हुए अखलेश यादव ने कहा कि मुख्यमंत्री योगिजादित तिनात मनिपूर पर बोल कर पूरे देश की आवाज बन जाएंगे। मनिपूर पर कम से कम मनिपूर पर हम आप से कुछ बोलने की अपेशा कर सकते हैं। दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं बची जहां पर मनिपूर की घटना की निन्दा नहीं हो। वहीं विधान सबा में समाजवादी पार्टी द्वारा मनिपूर का मुद्दा उठाए जाने पर यूपी के संसदिय कारे मंत्री सुरेश खन्ना ने कहा कि विपक्ष इस प्रकार के मामलों को लेकर अपना उल्लू सीधा करना चाहता है। हर समय येनियमों का वाला देते हैं और नीयमों को थोल पफलों के पेश करके अपना उल्लू सीधा करना मेंइबर। किया और कितने लोगों ने प्राइम किया और कितने लोगों ने हासके हैं। उदर विदान सबा का सत्र शुरू होने से पहले यूपी के डिप्टी सीम केशो प्रसाद मौरे ने कहा कि विपक्ष के पास अगर जंता से जुड़ा कोई मुद्दा है तो सदन में आएं सरकार चर्चा करने के लिए तैयार है बिपक्ष के पास कोई मुद्दा है तो उसको लेकर के सदन में आएं सरकार चर्चा करने के लिए तैयार है जन हिससे जुड़ी हुई समिस्याओं को सुनने और उस पर बहस करने के लिए तैयार है लोगों का तो पहले से ही मन मना हुआ है कि उत्तर प्रदेश में कई छेतरों में बाढ़ाई है कई छेतरों में शूखे की स्थिती है ये किसानों से जनता से जुड़ा हुआ हुआ है इस पर सकारात मक चरचा करें विधान सबा सत्र के पहले दिन हंगामे के बीच सदन में निधन का प्रस्ताओ पेश किया गया इस दोरान विधान सबा के सदस्य रहे अतीक ऐहमद और खाली दजीम अशरफ समेट दस पूर्व सदस्यों को श्रद्धान जली दी गई बता दें कि अतीक एहमद और उनके भाई अश्रफ की 15 अप्रेल 2023 को प्रियाग राज में पुलिस हिरासत के दौरान गोली मार कर हत्या कर दी गई थी बता दें कि अध्रिए खाली जजीम और उनके अप्रेल 2023 को निजन हो गया वो लगवग उन्चास वर्षके थे श्रीक खाली रहमद और उर्फ अश्रफ का जन्व 3 अप्रेल निस सो चौतर को जिलाप्रियाग राज इलाबाद में वुआ था उन्होंने इस तना तक तरके शि कर पांच के उप निर्वाचन में निर्वाचन श्रफ अलाबाद पश्चीम जिला प्रियाग राज इलाबाद से समाजवादी टिकेट समाजवादी पार्टी की टिकेट पर विदानसबा के शिद्ध से श्रीअतीक हेमद का 15 अपरेल दो 10-30 को निधन हो गया वह लगवग विदान सभा के मौनसून सत्र का पहला दिन विपक्ष ने जोरदार हंगामा किया जिसके चलते सदन को 8 अगस्त की सुबा 11 वजे तक के लिए अस्तगित कर दिया गया पांच दिन तक चलने वाले मौनसून सत्र में विपक्ष सरकार को महंगाई समेत कई मुद्दों पर घहरन की तयारी में हैं सत्र शुरू होने से पहले समाजवादी पार्टी और आरलडी के विधायकों ने विदान सभा के बाहर प्रदर्शन किया